Hello guys, what's up? I hope all of you are well. Myself Manvendra Singh and you are watching PCB Star. All of you welcome in our YouTube channel PCB Star. आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ रसायन विज्ञान में पदार्थ की अवस्थाओं, तत्व, यौगिक से संबंधित, समस्थानिक, समभारिक, न्यूट्रॉनिक से संबंधित इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। तो वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब भी कर दीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहले क्वेश्चन में आप देख पा रहे हैं, इसका आंसर बताइए क्या होगा। क्वेश्चन बहुत ही सिंपल होंगे बट बेसिक्स होंगे, जिसमें आपको काफ़ी चीज़ें जानने को मिलने मिलेंगे जानने को। पहले क्वेश्चन में आपसे कह रहे हैं कि एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किससे मिलता है। तो पहले बात तो आपको पता होना चाहिए परमाणु क्या होता है। परमाणु किसी भी पदार्थ का वह सूक्ष्मतम कण है जिसे और छोटे कणों में नहीं तोड़ा जा सकता है। किसने कहा था? डाल्टन ने। डाल्टन ने परमाणु सिद्धांत दिया था, ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है। दूसरी बात, परमाणु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकता क्योंकि बहुत ही क्रियाशील होता है। तो जैसे आपका ऑक्सीजन का परमाणु है या जल का परमाणु है तो ये स्वतंत्र अवस्था में नहीं रह सकते, ये आपस में क्रिया करके अणु बना लेंगे। जैसे दो ऑक्सीजन के परमाणु और ओ टू बना लेंगे, दो हाइड्रोजन के परमाणु मिलकर एच टू बना लेंगे। तो परमाणु स्वतंत्र अवस्था में नहीं रहते, वो बहुत क्रियाशील होते हैं और अणु में परिवर्तित हो जाते हैं। तो अब ये अणु क्या होता है? तो अणु होता है जब परमाणुओं को एक निश्चित अनुपात में मिलाया जाता है तो समान प्रकार के या असमान प्रकार के तो अणु बनता है। जैसे आपका जल हो गया तो जल में तो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दो प्रकार के परमाणु हैं जिनके मिलने से आपका अणु बना है। परमाणु मतलब एटम और अणु मतलब मॉलिक्यूल, आप सब लोग जानते हैं। तो यहाँ पे पूछ रहे हैं एक ही प्रकार का परमाणु निम्न में से किस में मिलता है। तो ये होती है आपकी तत्व की परिभाषा। तत्व क्या होता है? तत्व किसी पदार्थ का वह शुद्धतम रूप है जिसमें एक ही प्रकार के परमाणु पाए जाते हैं। जैसे सोना आपका तत्व हो गया, चांदी आपका तत्व हो गया एजी। तो मतलब क्या है, अगर चांदी तत्व है तो मतलब चांदी में सिर्फ चांदी चांदी के ही परमाणु पाए जाएंगे, ना कि वहाँ पे आयरन, लोहा या औरम के। तो इस टाइप से चीज़ें आपकी होती हैं। तो तत्व क्या है? तत्व पदार्थ का शुद्धतम पदार्थ है जिसमें एक ही प्रकार के परमाणु पाए जाते हैं। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ए। I hope आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो तुरंत इसको लाइक कर दीजिएगा और वीडियो के लास्ट तक बने रहिएगा। इसी प्रकार से अपन प्रत्येक क्वेश्चन को, एवरी क्वेश्चंस को डीप एनालिसिस के साथ डिस्कस करेंगे और आपको बहुत सारी चीज़ें जानने को मिलेंगी। अगर आपको कुछ इंपॉर्टेंट लग रहा है तो उसको आप नोट भी कर सकते हैं। यहाँ आपसे अगले क्वेश्चन में पूछ रहे हैं दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ क्या कहलाता है? सिंपल सा फंडा है, शुद्ध पदार्थों को एक निश्चित अनुपात में मिलाएंगे तो क्या बनता है? यौगिक। तत्व तो क्या है? शुद्धतम पदार्थ है जिसमें एक ही प्रकार के परमाणु पाए जाते हैं, लेकिन जब शुद्ध पदार्थों को एक अनुपात में मिलाया जाता है तो बनता है आपका यौगिक। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या होगा? यौगिक। और मिश्रण क्या होता है? जब पदार्थों को बिना किसी अनुपात के मिला दिया जाता है, अनिश्चित अनुपात में मिला दिया जाता है तो बनता है मिश्रण। जैसे कि आप जानते हैं आपका हो गया जल, कोई भी ले लो, तो जल में आपके हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का अनुपात कितना है? एच टू ओ होता है आपका जल का सूत्र। तो दो भाग हाइड्रोजन है और एक भाग ऑक्सीजन है, तो भाग के अनुसार से दो अनुपात एक है, लेकिन अगर इनका द्रव्यमान से देखा जाए तो कैसे पता चलेगा? एच टू ओ में, एच टू ओ में हाइड्रोजन का अणुभार कितना होगा? दो, और जल का होगा कितना? और सॉरी ऑक्सीजन का सोलह। इसको काटेंगे तो एक अनुपात आठ। तो अगर ये आपका नियम भी है एक तत्वों के रासायनिक संयोग के नियमों में कि मतलब जल को किसी भी स्रोत से प्राप्त किया जाए उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो भार अनुपात है वो एक अनुपात आठ ही रहेगा। इस टाइप का क्वेश्चन भी आपसे पूछा गया है और पूछा जाता है। तो ये क्या होते हैं? यौगिक, जो निश्चित समान पदार्थ के पदार्थों को एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बनते हैं। दूसरी तरफ होते हैं आपके मिश्रण, उन्हें किसी भी अनुपात में मिला दो, जल लिया, रेतली, कुछ भी ले लो और उसको बिना किसी अनुपात के मिला देंगे तो क्या बनता है? मिश्रण बनता है। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या था? यौगिक। चलिए अगले क्वेश्चन को अपन तोड़ते हैं, इसको फोड़ते हैं। दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों को किसी भी अनुपात में मिला देने से बनता है। वही बात जो मैं बता चुका हूँ, किसी भी अनुपात में मिला दोगे तो क्या बनेगा? मिश्रण बनेगा। क्या बनेगा आपका? मिश्रण बनेगा। आगे बढ़ते हैं। ऐसे तत्व जिनमें धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं वो क्या कहलाते हैं? अब देखो तत्व तुम जान चुके हो क्या होते हैं। तत्व किसी पदार्थ का सूक्ष्मतम कण है या पदार्थ है जो स्वतंत्र अवस्था में रह जाता है और मतलब एक ही प्रकार के परमाणुओं से मिलकर बना होता है। अब तत्वों को भी कई टाइप से वर्गीकृत किया गया, कुछ प्राकृतिक तत्व हैं, कुछ कृत्रिम तत्व हैं। वह प्राकृतिक तत्व में आपके धात्विक तत्व हैं, कुछ अधात्विक हैं, कुछ उपधात्विक हैं। तो मतलब वे तत्व जिनमें धातु अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं वो उपधातु कहलाते हैं। अब धातुओं में भी आपसे पूछ लिया जाता है कई टाइप से क्वेश्चन कि इनमें से कौन धातु नहीं है, कौन धातु है, कौन अधातु है। तो धातुएं आपकी वो होती हैं जिनमें एक चमक होती है, इनके ऑक्साइड अम्लीय हो, क्षारीय होते हैं, धातुओं के ऑक्साइड क्षारीय होते हैं। ये सभी प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं जो मैं आपको बता रहा हूँ। तो धातुओं में एक विशेष चमक होती है, ठीक है ना। इनके ऑक्साइड कैसे होते हैं? क्षारीय होते हैं। धातुएं विद्युत की सुचालक होती हैं, ऊष्मा की सुचालक होती हैं। दूसरी तरफ होती हैं आपके अधातु, जो इनके विपरीत गुण पाए जाते हैं पूरी तरह से, जैसे इन, इनमें चमक नहीं होती है, ये अम्लीय होते हैं इनके ऑक्साइड। और धातुएं विद्युत की कुचालक होती हैं, ऊष्मा की भी कुचालक होती हैं, और कई सारे डिफरेंस हैं जो धातु अधातुओं में हैं। लेकिन कुछ तत्व ऐसे भी होते हैं जिनमें धातु अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं, वो आपके उपधातु कहलाते हैं। जैसे आपका हो गया सिलिकॉन हो गया, टिन हो गया, लेड हो गया, ये क्या है? उपधातु है। एल्यूमिनियम भी एक उपधातु है। तो इस टाइप से जिनमें धातु अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं वो आपके उपधातु कहलाते हैं। और उपधातु में कौन कौन से तत्व आते हैं वो भी आपको याद होने चाहिए, क्योंकि पूछ लेते हैं कि निम्न में से कौन उपधातु है या कौन उपधातु नहीं है। तो मैं आपको बता देता हूँ, बोरॉन हो गया आपका, सिलिकॉन हो गया, जर्मेनियम जी ई, ये प्रतीक तो आप सभी को आते ही होंगे लगभग एक से तीस तक के। आर्सेनिक, एंटीमनी, ये सब क्या हैं? उपधातु हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ आपसे पूछ रहे हैं कौन सी धातु विद्युत की कुचालक है। तो अधिकतर धातुएं विद्युत की सुचालक होती हैं, लेकिन आपसे पूछ रहे हैं विद्युत की कुचालक है। तो टिन, कॉपर, लेड, निकिल। तो निकिल हो गया, कॉपर हो गया, टिन, ये आपके विद्युत के सुचालक होते हैं, जबकि आपका लेड पीबी ये विद्युत का कुचालक होता है। इसी प्रकार से आपसे अधातुओं में भी पूछा जा सकता है कि कौन सी अधातु विद्युत की सुचालक है, क्योंकि अधातुएं विद्युत की कुचालक होती हैं, अधिकांश अधातुएं, लेकिन कुछ धातुएं, कुछ अधातुएं हैं जो विद्युत की सुचालक भी होती हैं, जिसमें आपका आता है ग्रेफाइट। ग्रेफाइट क्या है? एक अधातु है, लेकिन ये विद्युत की सुचालक होती है क्योंकि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाते हैं। इसका कारण भी पूछ सकते हैं, तो ये ऑप्शन आपका सही हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे देखते हैं, किस अधातु में धात्विक चमक पाई जाती है? मतलब अधातु है फिर भी उसमें चमक पाई जाती है, क्योंकि अधिकतर जो चमक पाई जाती है वो धातु में पाई जाती है, अधातुओं में कोई चमक नहीं होती है, लेकिन चमक होती है, होती है आपके ग्रेफाइट और आयोडीन में। ये अधातुएं हैं दोनों और इनमें एक विशेष चमक पाई जाती है। तो इस टाइप से धातु अधातुओं में कुछ फैक्ट बेस्ड क्वेश्चन होते हैं जो आपसे पूछे जाते हैं। अब यहाँ से पुनः पूछ लिया कौन सी एक उपधातु है, तो ये सभी उपधातु हैं, क्योंकि पिछले क्वेश्चन में हमने देखा था आर्सेनिक, एंटीमनी, विस्मथ, ये क्या है? उपधातु हैं, जिनमें आपके धातु और अधातु दोनों के गुण पाए जाते हैं, वो आपके उपधातु कहलाती हैं, वो दोनों प्रकार से व्यवहार प्रदर्शित कर सकती हैं। इसके अलावा आपका जर्मेनियम हो गया, एंटीमनी हो गया, टोलूनियम हो गया, ये सभी उपधातु कहलाती हैं। और आपका कार्बन, एल्यूमिनियम, सेले, सेलेनियम, पोलोनियम और एस्टाटिन को भी कुछ सीमा तक अधातु कहा जाता है। चलिए इसमें पूछ रहे हैं निम्न में कौन सा एक यौगिक है। अब यौगिक की क्या पहचान होती है? यौगिक होते हैं जब तत्वों के एक निश्चित अनुपात में मिलाया जाता है तो यौगिक बनता है। तो वायु क्या है? वायु तो एक मिश्रण है, क्योंकि वायु में कुछ चीज़ें फिक्स नहीं है। नाइट्रोजन ऑक्सीजन फिक्स है कि अठहत्तर परसेंट नाइट्रोजन है, इतने परसेंट ऑक्सीजन है, सी ओ टू है, धूल के कण है, लेकिन वो क्या है, एक निश्चित अनुपात में नहीं है, तो वो वायु क्या हुई, मिश्रण हुई। पारा एच जी तो शुद्धतम पदार्थ है, ये क्या आपका तत्व हो जाएगा। ओजोन आपकी होती है एन एच थ्री और सॉरी अमोनिया होती है एन एच थ्री और ओजोन होती है ओ थ्री। ये सूत्र भी आपको पता होना चाहिए। तो यौगिक की बात कर रहे हैं तो यहाँ पे मेरे हिसाब से आंसर होना चाहिए अमोनिया। अमोनिया भी एक यौगिक है। चलिए आगे बढ़ते हैं, इसका आंसर बताइए क्या होगा। जल एक यौगिक है क्योंकि अब कोई चीज़ यौगिक है तो यौगिक को ही डिफाइन करनी चाहिए वो, या ठोस द्रव गैस, इससे कुछ मतलब नहीं है। जल एक यौगिक इसलिए है क्योंकि इसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं। यह रास यह रासायनिक बंधों से जुड़े दो भिन्न तत्व होते हैं। यह रासायनिक स्थानों द्वारा दो सरल पदार्थों में तोड़ा जा सकता है। वैसे इसका जो सबसे सही आंसर होगा वो होगा आपका सी। आपको ऑप्श-, चार ऑप्शनों में से जो सटीक और एकदम एक्यूरेट आंसर होता है उसको चुनना होता है। यहाँ आपसे मैचिंग मिलाने को कहा गया है तो मिला दीजिए मैचिंग, सिंपल है। यहाँ आपसे पूछ रहे हैं हीरा, संगमरमर, रेत, माणिक्य। दूसरी तरफ दिया है कैल्शियम, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम, कार्बन। तो हीरा का जो मुख्य पदार्थ है जिससे हीरा मिलके बना होता है वो होता है आपका कार्बन। हीरा कार्बन का क्या है, एक अपर रूप है। संगमरमर क्या होता है, चूना पत्थर होता है संगमरमर, जिसका सूत्र होता है सी ए सी ओ थ्री यानी कैल्शियम कार्बोनेट, तो ये आपका कैल्शियम से मिल जाएगा। रेत होती है आपकी बालू, जिसका सूत्र होता है एस आई ओ टू। ये चीज़ें आपको आती होंगी अगर आप तैयारी कर रहे हैं कंपटीशन की। तो यहाँ पे आपका आंसर क्या हो जाएगा, सिलिकॉन। एस आई ओ टू क्या है, सिलिकॉन। माणिक के जितने भी रत्न होते हैं अंगूठियों में जो लगाए जाते हैं उनमें एल्यूमिनियम के अयस्क या एल्यूमिनियम के तत्व पाए जाते हैं। तो इस हिसाब से इसकी मैचिंग हो जाएगी। आगे देखते हैं क्या क्वेश्चन है। चलिए इसमें पूछ रहे हैं किस पदार्थ में ऑक्सीजन नहीं है, सीमेंट, रेत, मिट्टी का तेल, कांच। तो सीमेंट में ऑक्सीजन होगी क्योंकि सीमेंट में कैल्शियम ऑक्साइड भी होता है, मैग्नीशियम के ऑक्साइड भी होते हैं। सीमेंट का एक फिक्स उसका एक अवयव होते हैं, उसका एक अनुपात होता है। रेत, रेत में तो है ही एस आई ओ टू। मिट्टी के तेल में देखते हैं कांच, कांच में भी है, कांच क्या है, सिलिका है, लेकिन मिट्टी के तेल में ऑक्सीजन नहीं है क्योंकि मिट्टी का तेल क्या है, एक ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसमें कार्बन और हाइड्रोजन होंगे, क्या है, एक हाइड्रोकार्बन है। तो यहाँ पे आपका आंसर मेरे हिसाब से मिट्टी का तेल होना चाहिए। थोड़ा अगर आप कॉमन सेंस लगाएंगे तो चीज़ें सरल हो जाती हैं और आपका आंसर एकदम एक्यूरेट निकल के आता है।
यह आपसे पूछ रहे हैं कौन सा पदार्थ प्रकृति में तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है, तो वो आपका है पानी, सिंपल है। जल है जो आपका ठोस द्रव गैस तीनों अवस्थाओं में पाया जाता है, उनमें आपस में परिवर्तन किया जा सकता है। स्टेनलेस स्टील एक मिश्र धातु है, जबकि वायु है एक मिश्रण। स्टेनलेस स्टील मिश्र धातु अलग बात है और मिश्रण अलग बात है। मिश्र धातु मिश्र धातु ही धातुएं होंगी और मिश्र धातुओं में एक निश्चित अनुपात में मिलाया जाता है धातुओं को, एक परसेंट होता है। स्टील में जैसे आपका हो गया कॉपर, जिंक, निकल होता है, आयरन होता है। इसी प्रकार आपका एक चीज़ पूछी जाती है, क्या पीतल और होता है आपका, पीतल में होता है आपका कॉपर और जिंक, एक होता है आपका कॉपर और टिन। इस टाइप से आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। यह आपसे पूछ रहे हैं निम्न में कौन सा ना तो तत्व है और ना ही यौगिक, तो वो हो सकता है आपका यौगिक भी नहीं होना चाहिए, तो वो हो जाएगा वायु। जैसे जल क्या है, यौगिक है, पारा तत्व है, सोडियम क्लोराइड क्या है, यौगिक है, लेकिन वायु ना तो तत्व है और ना ही यौगिक है। ये क्वेश्चन आपको सिंपल लग रहे होंगे, लेकिन इसी टाइप के क्वेश्चन आपके RRB, NTPC, group-D और अदर कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। सॉरी फॉर that. तो यहाँ पे आपका आंसर, चलो अगला क्वेश्चन, पदार्थ की चतुर्थ अवस्था प्लाज्मा, सिंपल। निम्न में कौन सा एक यौगिक है? यौगिक है, हीरा यौगिक नहीं है, रेत यौगिक, पीतल, स्टील। यस, रेत एक यौगिक है क्योंकि सिलिकॉन और ऑक्सीजन SiO2 होता है ना रेत का सूत्र, तो ये क्या हो जाएगी, एक यौगिक हो जाएगी। जबकि स्टील, पीतल ये क्या है, मिश्र धातु है, और हीरा क्या है, एक तत्व है, कार्बन का अपर रूप है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विरंजक चूर्ण क्या है? विरंजक चूर्ण क्या है, यौगिक है, इसका सूत्र भी आपको पता होना चाहिए। विरंजक चूर्ण, इसको ब्लीचिंग पाउडर भी बोलते हैं, C A O C L two, calcium hypochlorite, इसका रासायनिक नाम भी पूछा जा सकता है, नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में कौन सा मिश्रण नहीं है? मिश्रण नहीं है तो इस्पात, कांच, पीतल, ग्रेफाइट, तो ग्रेफाइट मिश्रण नहीं है, बाकी कांच, पीतल, इस्पात ये सब क्या मिश्रण है या फिर मिश्र धातु है, तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा ग्रेफाइट। बारूद क्या कहलाएगा आपका? जो बारूद होता है वो क्या है, मिश्रण है, मिश्रण होगा क्योंकि उसमें तत्वों को मिलाया जाता है। कोयला, कोयला क्या होगा? कोयला आपका तत्व होगा क्योंकि कोयला क्या है, अपर रूप है, जितने भी अपर रूप होते हैं वो आपके तत्व के अंतर्गत आते हैं। तो इतना ही, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीरा है तत्व, नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व का प्रत्येक पदार्थ अत्यंत सूक्ष्म कणों से मिलकर बना होता है, यह सब प्रथम किसने कहा था? ये कहा था आपके कणाद ने। परमाणु के बारे में सबसे पहले वैज्ञानिक कणाद ने बताया था। आयुर्वेद में ये चीज़ें आप देखेंगे। निम्न में यौगिक कौन सा है? तो यौगिक पूछ रहे हैं ना, यानी कंपाउंड, तो आपका हो जाएगा अमोनिया। नेक्स्ट, कौन सा एक तत्व है? तत्व हो जाएगा आपका हीरा। नेक्स्ट, वायु निम्न में क्या है? वायु मिश्रण है आपका। नेक्स्ट, कौन सा रासायनिक यौगिक है? रासायनिक यौगिक है अमोनिया। नेक्स्ट, निम्न में मिश्रण है, मिश्रण है इस्पात, स्टेनलेस स्टील, जिसमें लोहा, कार्बन, निकल और कुछ अन्य तत्व उपस्थित होते हैं। शुद्ध तत्व कौन सा है? शुद्ध तत्व है आपका सोडियम। एक ही प्रकार का परमाणु किसमें मिलता है? प्राकृतिक तत्व में, जैसे हाइड्रोजन हो गया, ऑक्सीजन हो गया, सल्फर, कॉपर, चांदी, जिसमें एक ही प्रकार के परमाणु हो। जैसे सोना हो तो उसमें सोने सोने के परमाणु हो, अगर चांदी हो तो उसमें चांदी चांदी के परमाणु हैं, लोहे में लोहे लोहे के परमाणु हैं, तो वो आपका प्राकृतिक तत्व कहलाता है। दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के मात्रा के विचार से एक निश्चित अनुपात में संयोग करने से बना पदार्थ क्या कहलाता है? दो या दो से अधिक शुद्ध पदार्थों के एक निश्चित अनुपात में, तो अपन पहले ही देख चुके हैं क्वेश्चन, इसका आंसर हो जाएगा यौगिक। तो इस टाइप से आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you, take care, love you all.